अब बताता हूँ दर
सर आप कह रहे हैं बिहार और यूपी की बात कर रहे हैं, आपकी बिहार और यूपी के किसानों को लूटने का धंधा ये करने के लिए किया है।
हाँ। हाँ मनीष जी, जो बात आपने कही कि क्या केवल पंजाब में किसान रहते हैं, जरा एक एक फिगर बताता हूँ मनीष जी कि 2017-18 में पंजाब में जो था मनीष जी, वो पैदावार हुई थी एक लाख चौ एक लाख चौसठ हजार लाख टन, एक सौ चौसठ लाख टन, एक सौ चौसठ लाख टन, सोलह पॉइंट चार मिलियन टन थी, सोलह सोलह पॉइंट चार मिलियन टन धान पैदा हुआ था। और खरीद मालूम है मनीष जी कितने की हुई थी? देखिए मैंने नोट किया हुआ है, खरीद हुई थी 18 मिलियन टन की। ये डेढ़ मिलियन टन यानी पंद्रह लाख टन, पंद्रह लाख टन ये जितना पैदा हुआ पंजाब में टोटल धान, उससे पंद्रह लाख टन टन धान ज्यादा खरीदा गया एमएसपी पे। ये पंद्रह लाख टन धान कहाँ से आया था ये बता। और ये मैं तो बता रहा हूँ कि जो सोलह सोलह पॉइंट चार मिलियन टन धान जो पैदा हुआ था, तो ऐसा तो नहीं कुछ आदमी खाने के लिए रखता है, कुछ बाजार में बेचने के लिए रखता है, सारा तो सरकार को बेच नहीं देता कि एक एक दाना बिन के बेच दे। तो या, और उसके बाद जितना पैदा हुआ उससे पंद्रह मिलियन टन, डेढ़ मिलियन टन समझिए, पंद्रह लाख टन इन्होंने बेच कहाँ से लाए ये? एक तो ये मनीष जी, और इसमें एक और बता दूं अभी, क्योंकि आगे के फिगर बताऊंगा तो आप लोग चौंकेंगे कि मनीष जी ये जो सोलह पॉइंट चार मिलियन टन धान पैदा हुआ था, इसमें से बाईस लाख टन यानी करीब करीब समझिए दो, दो सवा दो मिलियन टन वो जो है वो बासमती चावल है। तो बासमती चावल एमएसपी पे नहीं खरीदा जाता, ना सरकार उसको खरीदती है, वो तो बाजार में बेच दिया जाता।
हम्म।
तो ये साढ़े सोलह मिलियन टन में से आप वो सवा दो मिलियन टन अगर निकाल दीजिए तो ये हो जाता सवा चौदह मिलियन टन। तो सवा चौदह मिलियन टन जो है वो कुल धान, और आपने बेचा सरकार को अट्ठारह मिलियन, तो ये साढ़े तीन मिलियन कहाँ से लाए थे? और ये तो ये साढ़े तीन मिलियन भी सही फिगर नहीं है मनीष जी, क्योंकि मैंने कहा ना कि जब आप एक एक दाना बीन के घर का आप सरकार को दे दें तो ये साढ़े तीन मिलियन टन का मतलब पैंतीस लाख टन, पैंतीस लाख टन अनाज का ये मनीष जी यूपी और बिहार के गरीब किसानों को आके पहले पैसा दे जाते, औने पौने दाम पे उनसे खरीद लेते हैं और वहां जाकर ये उसको एमएसपी में बेच देते हैं पंजाब ले जाके। तो जितना पैदा नहीं करते उससे ज्यादा कहाँ से बेचते हो? तो तुम केवल यूपी और किसान के जो गरीब जो छोटे किसान हैं, किसी का दस बीघे का खेत है, किसी का दो बीस बीघे का खेत है, वो कहाँ जाएँगे बेचने, तो वो इनको दे देते, उनके दरवाजे से ये लोग उठा लेते हैं। और ये कितने कम दामों पे खरीदते होंगे, जरा ये सोचिए कि मनीष जी यूपी से या बिहार से धान खरीद कर पंजाब ले जाने का खर्चा और उसके बाद इनका मुनाफा, और तब ये एमएसपी भी बेचते हैं। तो सोच लीजिए कि यूपी और बिहार के जो छोटे किसान हैं, गरीब किसान हैं, उनको केवल एडवांस पैसे का लालच देके ये ये पैंतीस पैंतीस लाख टन धान खरीद ले जाते हैं। तो उनको आधे दूधे दाम पे जैसा पाया वैसा दे के दलाल इनके लगे रहते हैं। और वो जो किसान बिल था उसमें वो यही narendra modi रोक रहे थे। और ये केवल मनीष जी एक साल का दीजिए, तो मैंने 2017-18 का बताया कि 22 लाख टन तो घटा दीजिए कि सवा चौदह लाख टन का उपज और 18 लाख टन इन्होंने, वो 18 मिलियन टन इन्होंने बेच दिया। तो दो हजार अठारह उन्नीस में आ जाइए मनीष जी कि करीब साढ़े सोलह साढ़े सोलह मिलियन टन की उपज हुई, उसमें फिर वो 22 लाख अगर आप बाईस मिलियन दो सवा दो मिलियन टन घटा दीजिए तो फिर वो सवा चौदह मिलियन हो जाता है कि वो बासमती एमएसपी पे सरकार नहीं खरीदती। लेकिन मनीष जी सवा चौदह मिलियन टन की उपज और इन्होंने बेचा सरकार को सत्रह मिलियन टन से ज्यादा। कहाँ से आया है ये इनके पास ये अनाज? ये तीन करीब करीब तीन साढ़े तीन मिलियन टन यानी तीस पैंतीस लाख टन धान ये यूपी और बिहार के किसानों को लूट के वहाँ ले जाके एमएसपी, ये इसीलिए जो इनकी सबसे बड़ी मांग यह है मनीष जी कि एमएसपी की गारंटी दे दो कि सारा तुम एमएसपी पे खरीद लोगे। तो अभी एक और चौंकाने वाला आंकड़ा बताऊँगा जिससे आप समझ जाएँगे केजरीवाल का, congress का और इन, इन लुटेरों का खेल। और अभी दो हजार बाईस तेईस का तो मनीष जी इन्होंने गजब कर दिया, ये मतलब किस तरह से लूट की है ये, उसके किसान आंदोलन के बाद ब्लैकमेल कर रहे हैं ये कि दो हजार बाईस तेईस में मनीष जी इन, इन्होंने जो है वही सवा अब की इन्होंने सवा अट्ठारह लाख मिलियन मतलब एक सौ बयासी लाख टन, एक सौ बयासी लाख टन इन्होंने धान बेचा है एमएसपी पे। जबकि वही अगर आप बासमती को निकाल दीजिए तो इनके यहाँ पैदा हुआ टोटल अनाज अगर इन्होंने अपने खाने के लिए भी नहीं रखा इन किसानों ने, तथा कथित किसानों ने, तो इनके यहाँ पैदा हुआ धान एक सौ चालीस बयालीस टन लाख टन था और इन्होंने बेचा एक सौ बयासी लाख टन। तो ये 40 लाख टन का जो धान था ये कहाँ से लेके आई है? ये वहीं से लेके आए हैं जो यूपी और बिहार, जो वहाँ के गरीब किसानों के जो छोटे किसान हैं उनसे औने पौने दाम पे खरीद लेते हैं और इसको लाकर यहाँ बेचते हैं। और इसका एक और बता दूँ कि संभवतः आठ अक्टूबर आठ अक्टूबर को मनीष जी, ये कोई अंदाज या अनुमान की बात नहीं है, आठ अक्टूबर 2020 को पंजाब पुलिस ने और यूपी यूपी पंजाब के बॉर्डर पे ट्रक पकड़े गए थे। तो उनके पास उनके जो है तीस पैंतीस ट्रक साथ पकड़े गए थे, कुछ ज़्यादा थे, और 822 टन चावल बरामद हुआ था जो यूपी से तस्करी करके पंजाब ये ले जा रहे थे। तो वो तो वहाँ पंजाब पुलिस भी मिली भगत है। और अब मैं अभी बताता हूँ फर्क क्या है। तो वो दिखाने के लिए जहाँ लाखों टन तीस तीस पैंतीस पैंतीस लाख टन स्मगलिंग हो रहा है, वहाँ उन्होंने दिखा दिया कि 822 टन भी हमने पकड़ा, वो दिखाने के लिए था केवल। लेकिन जो अभी मैंने फिगर आपको बताया कि 2022-23 में इन्होंने पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए और कम से कम 40 से 45 लाख टन का धान ये यूपी से खरीद के ले गए गरीब किसानों का औने पौने दामों पे, जिसको इन्होंने पंजाब में जाके एमएसपी पर बेचा। तो वो क्यों बेचा ये समझिए, ये केजरीवाल का केम कि वहां पे कि इसने खुली छूट दे रखी है कि चाहे जितना स्मगलिंग करके लाओ, यूपी और बिहार को लूटो, तुम कमाओ खाओ। तो ये ये अचानक जो आंकड़ा बढ़ा है, जो एक एक सौ साठ लाख टन होता था, एक सौ पैंसठ लाख सत्तर लाख टन होता था, वो अब की एक सौ बयासी लाख टन हुआ है। तो ये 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 जो आंकड़ा है ये यूपी और बिहार के किसानों की लूट का है मनीष जी, ये लूट का है कि कैसे चालीस चालीस मतलब कल्पना करिए कि चालीस चालीस लाख टन धान जो इनके यहाँ पैदा ही नहीं हुआ, वो इन्होंने यहाँ से ले जाके बेच दिया। और ये एमएसपी की लड़ाई क्यों लड़ रहे हैं? जब तुम्हारे यहाँ 140 लाख टन तो पैदा हुआ, तुमने बेचा एक सौ बयासी लाख टन, यानी बयालीस लाख टन तुमने ज्यादा बेच दिया, तो तुम किसके लिए एमएसपी की लड़ाई लड़ रहे हो? ये किसकी आंखों में धूल झोंक रहे हो? तुम्हारे तुम्हारे लिए तो एमएसपी कोई समस्या नहीं है, तुम तो एमएसपी के नाम पे दूसरे प्रदेशों से स्मगलिंग करके यहाँ बेच रहे हो। प्रधानमंत्री मोदी ने उसको कुछ अंकुश लगाना शुरू किया है, आधार कार्ड और पैन कार्ड दुनिया भर का। तो अब ये तिलमिलाए बिलमिलाए हुए हैं। और जो बात आपने कही थी मनीष जी, उसका एक और आंकड़ा दर्शकों को दे दूं तो आप समझ जाइएगा कि कैसी नौटंकी कर रहे हैं और इस देश के किसानों का इन गुंडों से कोई लेना देना नहीं है। मनीष जी, आंध्र प्रदेश एक सौ उनतीस लाख टन वो धान पैदा करता है, एक सौ उनतीस लाख टन। आंध्र प्रदेश का एक किसान आपको दिखा इन गुंडों के साथ? या पिछली बार ये, ये, हल्का नहीं, एक सौ उनतीस लाख टन वहां धान पैदा होता है, एक किसान की आंध्र प्रदेश का नहीं है।
हम्म, हम्म।
और उससे आ जाइए तेलंगाना, एक सौ पचहत्तर लाख टन धान पैदा करता है, एक भी तेलंगाना का किसान ना पिछली बार था ना अब की है। तो खाली और इनका हंड्रेड परसेंट ये जितनी इनकी औकात है उससे पच्चीस परसेंट ज्यादा ये धान बेच रहे हैं, एमएसपी में बेच रहे हैं। और ये एमएसपी के लिए delhi को आग लगाने पे तुले हैं। तो ये delhi को आग नहीं लगाने तुले हैं, ये congress के केजरीवाल के पाले हुए किराए के गुंडे हैं जो आकर देश में बवाल करना चाहते हैं, delhi को आग लगाना चाहते हैं और देश विरोधी ताकतों को मजबूत करना चाहते हैं। अन्यथा ये जितने किसान हैं ये बैठे हैं आए हैं नंगई करने, इनमें से जरा बताए मनीष जी कोई कि तुम जब एक, एक लाख एक सौ चालीस लाख टन तुम्हारे यहाँ पैदा होता है धान और तुम एक सौ बयासी लाख टन बेचते हो, तो अब तुम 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 किसके लिए एमएसपी की मांग कर रहे हो? तुम तो बल्कि यूपी और बिहार के किसानों को लूट रहे हो और तुम अब ये चाहते हो कि तुमको छूट मिल जाए तो तुम बेरहमी से और ज्यादा लूटो और केजरीवाल की सरकार वहां तुम्हारी मदद करे। चालीस चालीस लाख टन ज्यादा धान तुम कहां से लाके बेच रहे हो? तुम्हारी तो समस्या ही नहीं है। तो ये सोच लीजिए कि तेलंगाना का एक किसान नहीं, आंध्र प्रदेश का एक किसान नहीं, जहां सवा लाख सवा मतलब सवा लाख टन, पौने दो लाख टन धान पैदा हो रहा है। तेलंगाना में तो मनीष जी पंजाब से ज्यादा धान पैदा होता है, लेकिन वहां से कोई आवाज नहीं है, वहां से कोई आवाज नहीं है। अब मेरे ख्याल से वहां सरकार congress की बन गई है, तो congress अब वहां से भी नंगई शुरू करेगी, किराए के किराए के गुंडे पालेगी।